बच्चों, अब हम लोग हमने जैसे ब्रीदिंग प्रोसेस को समझा, गैसेस एक्सचेंज को भी समझा। गैसेस एक्सचेंज में हमने देखा कि फेफड़ों की एल्वियोलाई और ब्लड कैपिलरीज के बीच में कैसे गैसीय आदान प्रदान हो रहा है। सांद्रता में अंतर के कारण, पार्शियल प्रेशर में अंतर के कारण ये ऑक्सीजन गैस या कार्बन डाइऑक्साइड गैस के विसरण की प्रक्रिया चलती रहती है। जब तक दोनों बराबर नहीं हो जाते तब तक ये प्रोसेस चलती है। दूसरा हमने देखा कि टिश्यू लेवल पर, यानी वहाँ पर ब्लड वेसल और टिश्यू के बीच भी जो भी पार्शियल प्रेशर का जो अंतर था या सांद्रता में अंतर था, तो वहाँ भी एक गैसियस एक्सचेंज होता है। अब मुख्य बात ये है कि अब हमें ये समझना है कि ये ऑक्सीजन टिश्यू तक कैसे आई। यहाँ इसका गैसीय आदान प्रदान कहाँ हुआ था? फेफड़ों में हुआ था, एल्वियोलाई एंड ब्लड कैपिलरीज के बीच में हुआ था, लेकिन ये यहाँ तक आपके शरीर की हर कोशिकाओं तक ये ब्लड में जो ऑक्सीजन है वो कैसे पहुँचती है, इसको हम कहते हैं गैसों का ट्रांसपोर्ट या गैसों का परिवहन। और गैसों का परिवहन में दो तरह के हम गैसों की बात करेंगे। एक है ऑक्सीजन की, जो कि फेफड़ों से आपके पूरी कोशिकाओं तक पहुँच रही है, और दूसरा हम बात करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड की, जो कि टिश्यूज में कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है श्वसन की प्रक्रिया के दौरान, यानी कोशिकीय श्वसन के दौरान जो CO2 बन रही है वो CO2 lungs तक कैसे पहुँच रही है। ये है गैसों का परिवहन। तो सबसे पहले हम गैसों के परिवहन में ऑक्सीजन के परिवहन की बात करेंगे। ऑक्सीजन का परिवहन कैसे होता है? तो ऑक्सीजन का परिवहन में मुख्य जो है वो ब्लड में पाया जाने वाला आरबीसी है, यानी रेड ब्लड सेल्स है, जिसको इरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं, ये मुख्य रोल अदा करता है। और आरबीसी में भी मुख्य रोल अदा करता है हीमोग्लोबिन, जो हीमोग्लोबिन के बारे में हमें जानना बहुत आवश्यक है। कभी-कभी आप बीमार पड़ते हैं तो आपको ब्लड टेस्ट करने के लिए कहा जाता है, यानी ब्लड टेस्ट में यही चीज़ें देखी जाती हैं कि ब्लड के जो कंपोजिशन है, जिसमें आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स हैं, प्लाज्मा है, या फिर उसमें हीमोग्लोबिन है, तो ये हीमोग्लोबिन अपने प्रॉपर कंटेंट में है कि नहीं, प्रॉपर रेशियो में है कि नहीं, यही चेक किया जाता है। या फिर देखा जाता है कि कोई और ऐसे ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो नहीं है जो डिसीज को शो कर रहे हैं। तो हर एक का, हर एक कंटेंट का एक वॉल्यूम होता है हमारे ब्लड में, तो वो वॉल्यूम प्रॉपर होने से ही हमारी जो सारी प्रक्रियाएँ हैं वो प्रॉपर चलती हैं। तो जो ब्लड के ट्रांसपोर्ट मतलब ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट की जब हम बात कर रहे हैं तो इसमें मुख्य भूमिका होती है हीमोग्लोबिन की, और हीमोग्लोबिन जो है आरबीसी में पाया जाता है, और आरबीसी में जो या कहना चाहिए रक्त का लाल रंग है वो इसी हीमोग्लोबिन के कारण ही होता है। तो हीमोग्लोबिन क्या है, सबसे पहले हम हीमोग्लोबिन के बारे में समझ लेते हैं। तो हीमोग्लोबिन जो है अपने मूल रूप में ये बैगनी रूप में रहता है, लेकिन जब ये ऑक्सीजन से संयुक्त हो जाता है, अस्थायी यौगिक बनाता है, तब ये चमकीले रंग का बन जाता है। तो धमनियों में जो हम कहते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड बह रहा है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड इसी हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण, यानी उसमें होता है हीम यानी आयरन, जिसके कारण ये लाल रंग होता है, या कहने, कहना चाहिए कि रक्त का लाल रंग जो चमकीला रंग है वो इसकी उपस्थिति के कारण होता है। अब हीमोग्लोबिन जो है वो दो पार्ट में बना होता है, हीम यानी आयरन और दूसरा पार्ट होता है इसका ग्लोबिन। तो आप ये जैसे देख रहे हो इसकी पिक्चर को, तो हीमोग्लोबिन में आप देख रहे हो कि ग्लोबिन प्रोटीन होता है और हीम आयरन होता है। चार आयरन अणुओं से ये संयुक्त रहता है और ये चारों जो आयरन के अणु हैं, ये आयरन अणु ऑक्सीजन से संयुक्त होते हैं। वो कैसे होंगे आगे हम उसकी चर्चा करेंगे। तो पहले हम अभी हीमोग्लोबिन की बात कर ले रहे थे। हीमोग्लोबिन का जो पहला पार्ट हमने बात की हीम की, वो लगभग पाँच प्रतिशत होता है। माने हीमोग्लोबिन का, का पाँच प्रतिशत भाग हीम भाग होगा और ग्लोबिन भाग जो है, यानी ये एक तरह का प्रोटीन है, ये ग्लोबिन जो है वो लगभग 95 परसेंट होता है। तो ये हीमोग्लोबिन मिलकर, जो हीमोग्लोबिन हीम और ग्लोबिन मिलकर ऑक्सीजन से संयुक्त होने की इसकी अद्भुत संयोजन क्षमता होती है, और न केवल ये उससे अस्थायी रूप से संयुक्त होके एक यौगिक, अस्थायी यौगिक बनाता है, बल्कि जहाँ पर ऑक्सीजन की सांद्रता या पार्शियल प्रेशर कम होता है वहाँ पर ये उसको मुक्त भी करता है। तो फेफड़ों में जहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का अधिक है वहाँ पर शत प्रतिशत ऑक्सीजन जो है इस हीमोग्लोबिन के द्वारा ग्रहण की कर ली जाती है, और टिश्यूज में जहाँ पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होता है वहाँ पर यही हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन जो अस्थायी यौगिक बना था ऑक्सीजन को वो मुक्त कर देता है। तो ये हमने हीमोग्लोबिन के बारे में समझा, और ये भी जानना जरूरी है कि ये हीमोग्लोबिन का एक ग्राम जो है वो लगभग 1.3 मिलीलीटर ऑक्सीजन को ग्रहण करता है।
मतलब उससे संयुक्त होता है। और दूसरी बात, अगर एक इरिथ्रोसाइट्स की बात करते हैं तो एक इरिथ्रोसाइट यानी एक आरबीसी में लगभग 300 मिलियन ये हीमोग्लोबिन अणु होते हैं। आप समझ सक रहे हैं कि कितनी ज़्यादा यहाँ हीमोग्लोबिन की मात्रा है जो ये ऑक्सीजन को संयुक्त करके उसका ट्रांसपोर्ट करने में मदद करते हैं। अब यदि ऑन एवरेज की बात करें तो ये हीमोग्लोबिन हमारी बॉडी में यानी हमारे ब्लड में कह लें, एक सामान्य व्यक्ति के 100 ml ब्लड में लगभग 15 ग्राम हीमोग्लोबिन होता है। थोड़ा सा वेरिएशन करता है, फीमेल में कह लें तो 10 से 14 ग्राम हम नॉर्मल मानते हैं और मेल की बात करें तो उसको हम 14 से 16 ग्राम नॉर्मल रेंज मानते हैं। लेकिन इससे यदि कम है तो आप समझ सकते हैं कि ऑक्सीजन जो इसके ज़रिए ही टिश्यूज या कोशिकाओं तक पहुंच रही है, ये जो क्षमता है वो प्रभावित हो सकती है। इसलिए कभी जब हम टेस्ट कराते हैं तो हीमोग्लोबिन बाई चांस यदि कम हो गया या शो हो रहा है टेस्ट में कम हो गया है, तो कहीं ना कहीं ये फीलिंग हमारे अंदर या अनुभव रहता है कि जल्दी हम थक जाते हैं, यानी ऑक्सीजन प्रॉपर जो है हमारे बॉडी को नहीं मिल पाती है। तो इसलिए हीमोग्लोबिन को बढ़ाने के कई सारे हम तरीके अपना सकते हैं। कई सारे ऐसे सोर्सेज होते हैं जिसमें आयरन होता है। आयरन होने से हमारी बॉडी में ग्लोबिन प्रोटीन होता है जिससे ये हीमोग्लोबिन बनता है और फिर वो रेंज हमारी प्रॉपर हो सकती है। तो अभी जो हम गैसों के ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं तो अभी हमने उसमें हीमोग्लोबिन की बात की, जिसमें हमें ये बिल्कुल ध्यान देना चाहिए कि हमारा जो उसका एवरेज रेंज है वो प्रॉपर होना चाहिए। अब हम देखते हैं कि ये ऑक्सीजन जैसे ही फेफड़ों में आती है, एल्वियोलाई में पहुंचती है यानी वायुकूपिकाओं में पहुंचती है, तो वहाँ पर जो कहना चाहिए ऑक्सीजन की सांद्रता है वो ज़्यादा होती है और ब्लड कैपिलरीज कह लो जो ब्लड की वाहिनियाँ हैं वहाँ पर ऑक्सीजन की सांद्रता कम होती है, जिसके कारण ये विस्तृत होकर रक्त में आ गई। अब रक्त में आरबीसी है, आरबीसी में हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को बांधता है। तो हीमोग्लोबिन में चार अणु आयरन के हैं, आप जैसे यहाँ देख रहे हो चार अणु आयरन के हैं, हर एक आयरन अणु से ये जो है वो बॉन्ड बना लेता है, जिसको बोलते हैं हम लोग एच बी ओ टू यानी ऑक्सी हीमोग्लोबिन। ये अस्थायी यौगिक है। अब एच बी ओ टू आप जैसे देख रहे हो, ये कैसे इक्वेशन के द्वारा हम इसको समझा सकते हैं। एच बी ऑक्सीजन से मिल गया तो एच बी ओ टू बना लेता है, एक ऑक्सीजन और जुड़ जाती है तो एच बी ओ फोर बना लेता है, एक ऑक्सीजन अणु और जुड़ गया तो एच बी ओ सिक्स बना लेता है, एक अणु और जुड़ गया तो एच बी ओ टू बना लेता है।
मतलब चार अणु ऑक्सीजन के ये इसके साथ बंध जाते हैं। अब ये हीमोग्लोबिन रुधिर के साथ परिसंचरण करता है और टिश्यूज और कोशिकाओं में पहुंचता है। तो जहां पर ऑक्सीजन की सांद्रता कम होती है वहां पर फिर से ये एच बी ओ टू जो हमने ओ एट की जो हमने बात की, एच बी ओ एट से एक ऑक्सीजन मुक्त हो जाएगा, एच बी ओ सिक्स हो जाएगा, फिर एक ऑक्सीजन अणु मुक्त हो जाएगा, एच बी ओ फोर हो जाएगा, फिर एक अणु मुक्त होगा, एच बी ओ टू हो जाएगा, फिर एक अणु मुक्त होगा, तो एच बी और ऑक्सीजन पूरी तरीके से अलग हो जाएंगे। अब ये ऑक्सीजन जो फ्री हो गया फिर से रक्त के द्वारा फेफड़ों में जाता है और फेफड़ों में फिर से ऑक्सीजन से संयुक्त होकर वापस टिश्यू में आता है। यदि हम इसकी प्रोसेस को, इसके इक्वेशन को देखना चाहें तो इसको हम समझ सकते हैं कि इन लंग्स में यानी फेफड़ों में क्या हो रहा है। फेफड़ों में हीमोग्लोबिन है, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन से वो बॉन्ड बना लेता है, एच बी ओ टू बना लेता है। एच बी ओ टू ये टिश्यूज में आए, कोशिकाओं में आए और कोशिकाओं में आकर टिश्यूज में एच बी ओ टू विघटन हो जाता है। ये ऑक्सीजन विघटन वक्र भी एक हम आगे पढ़ेंगे, उसको समझेंगे। तो एच बी ओ टू जो है हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन में मुक्त हो जाता है, यानी ये ऑक्सीजन को अलग कर देता है। ऑक्सीजन वहां पर ऑक्सीकरण की प्रक्रिया में यानी श्वसन की जो मूल प्रक्रिया है जहां भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होना है, वहां पर ये ऑक्सीजन का उपयोग कर लिया जाता है और वहां पे जो सी ओ टू बनती है, अगेन फिर ये सी ओ टू जो है वो हीमोग्लोबिन से जुड़कर या और भी माध्यम है वो फिर वापस फेफड़ों में लाई जाती है। तो 97% जो ऑक्सीजन है वो इसी माध्यम से यानी आरबीसी के माध्यम से ही परिवहित होती है, यानी उसका परिवहन होता है। अब कितना बच जाता है? ओनली थ्री परसेंट बच जाता है। ये थ्री परसेंट जो है ब्लड में प्लाज्मा होता है, हम जानते हैं। तो प्लाज्मा में ये तीन परसेंट ऑक्सीजन जो है घुलित अवस्था में यानी सॉल्युबल अवस्था में जो है ये इस ऑक्सीजन का परिवहन होता है। इस तरह से हमने इस ऑक्सीजन के परिवहन को समझा। इसके बाद अब हम देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन। अब सी ओ टू के परिवहन की बात करते हैं, क्योंकि सी ओ टू जो टिश्यूज में बन रहे हैं यानी जहाँ पर भोज्य पदार्थ और ऑक्सीजन मिलकर ऑक्सी ऑक्सीकरण की प्रक्रिया हो रही थी, उसके प्रोडक्ट जो थे वो सी ओ टू, एच टू ओ और एनर्जी था। एनर्जी तो माइटोकॉन्ड्रिया में जमा हो जाती है एटीपी के रूप में, एच टू ओ का भी बहुत कुछ भाग यूज़ कर लिया जाता है, अदरवाइज एक्सहेलेशन से वो निकाल दिया जाता है। सी ओ टू भी एक्सहेलेशन से निकालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये भी हार्मफुल गैस है। यदि अतिरिक्त मात्रा में हमारे बॉडी में रहती है तो ब्लड जो है वो एसिडिक हो जाता है, जिसके कारण बीमारियाँ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो CO2 कैसे निकलती है? एक तो ऑटोमेटिक अपनी प्रोसेस ही है, एक्सहेलेशन के थ्रू निकलती है। तो चूंकि ये टिश्यूज़ में बन रही है तो टिश्यूज़ से या कोशिकाओं से ये फेफड़ों तक कैसे पहुंच रही है? अभी तक हमने ऑक्सीजन की बात की कि ये फेफड़ों से टिश्यूज़ तक कैसे पहुंची। अब हम बात करेंगे कि ये CO2 जो टिश्यूज़ में बन रही थी वो फेफड़ों तक कैसे पहुंच रही है। तो वो भी तीन माध्यम से पहुंचती है। पहला माध्यम हम देख रहे हैं एज फिजिकल सॉल्यूशन, यानी ये प्लाज्मा में घुलित अवस्था में CO2 उसके साथ घुल जाती है और इसी माध्यम से वो फेफड़ों तक लाई जाती है और फिर वहाँ पर ब्लड की कैपिलरीज से ये CO2 कुपिकाओं में विस्तृत हो जाती है और फिर वहाँ से आउट ऑफ हो जाती है। तो यहाँ पर फिजिकल सॉल्यूशन में यदि हम देख रहे हैं तो CO2 plasma में जो पानी होता है H2O, उससे क्रिया कर लेती है और ये जो है कार्बनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की उपस्थिति में होता है, जहाँ पर ये H2CO3 बन रहा है, यानी कार्बनिक एसिड बन रहा है। ये कार्बनिक एसिड जो है ऐसे ही सॉल्यूशन फॉर्म में विलेत अवस्था में ये फेफड़ों तक पहुंचाया जाता है। वहाँ पर ये CO2 उससे अलग हो जाती है और फिर ये बाहर कर दी जाती है। दूसरा माध्यम हम देख रहे हैं एस कार्ब एमिनो कंपाउंड्स के रूप में। तो कार्ब एमिनो कुछ ऐसे कंपाउंड्स बनते हैं, ये कंपाउंड्स भी फेफड़ों की एल्वियोलाई तक, मतलब पहले रक्त कोशिकाओं तक पहुंचाए जाते हैं, वहां से फिर ये CO2 मुक्त होती है और फिर वो एल्वियोलाई तक पहुंचाई जाती है। तो जैसे आप देख रहे हो कुछ 10% जो है वो CO2 इसके द्वारा उसका परिवहन होता है। जैसे फिजिकल सॉल्यूशन की बात की थी, वो मुश्किल से 5 से 8% उसके द्वारा होता है। एस कार्बेमिनो कंपाउंड्स के द्वारा 10% होता है। तो 10% में हम देख रहे हैं HBNH2, ये एक तरीके का यौगिक है, इससे CO2 plus हो जाती है, यानी जुड़ जाती है। अस्थायी सारे ये यौगिक बनते हैं, जहाँ जरूरत रहती है ये मुक्त हो जाते हैं। तो HBNHCOH ये कार्बेमिनो कंपाउंड्स हैं, ये बन जाता है और ये कंपाउंड्स जो है वहाँ ब्लड कैपिलरीज में जाया पहुँचाया जाता है, यानी रक्त के परिसंचरण के माध्यम से रक्त की नलिकाओं में पहुंचाया जाएगा, वहां से CO2 मुक्त हो जाएगी और CO2 कूपिकाओं में पहुंचाई जाएगी या विस्तृत हो जाती है। तीसरा माध्यम है बायोकार्बोनेट्स के रूप में। तो बायोकार्बोनेट्स के रूप में 70% कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है। अब ऊतकों से जो RBCS से विसरित होने वाली CO2 जो है, ऊतकों से RBCS यानी हम रेड ब्लड कॉर्पसल्स की बात कर रहे हैं, RBCS में विसरित होने वाली जो CO2 है उसका अधिकांश भाग RBCS में जो पानी रहता है H2O रहता है, उससे जुड़कर वो H2CO3 बना लेता है, यानी कार्बनिक एसिड बना लेता है। ये भी कार, कार्बनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की उपस्थिति में होता है।
फिर ये H2CO3 तुरंत विघटित हो जाता है बाइकार्बोनेट आयन और हाइड्रोजन आयन के रूप में या प्रोटॉन के रूप में ये विघटित हो जाता है। HCO3 जो है वो आरबीसी में, आरबीसी से वो प्लाज्मा में जाता है। अब ये दोनों चीज़ें हम देखें तो आरबीसी में पोटेशियम आयन ज़्यादा रहता है और प्लाज्मा में सोडियम आयन ज़्यादा रहता है, प्रचुर मात्रा में होता है। आरबीसी में जो पोटेशियम आयन है, क्योंकि वहाँ पर HCO3 आ चुका है, बाइकार्बोनेट आयन आ गया, तो ये पोटेशियम से जुड़ के पोटेशियम बाइकार्बोनेट बना लेता है। और प्लाज्मा में सोडियम आयन पाया जाता है तो सोडियम आयन से बाइकार्बोनेट आयन जो है वो जुड़ के सोडियम बाइकार्बोनेट बना लेता है। इस तरह से विभिन्न यौगिकों से बंधी ये CO2 कहाँ लाई जाएगी? रक्त के द्वारा वहाँ नलिकाएं जो हैं, जो वेसल्स हैं, वहाँ लाई जाती हैं और फिर वहाँ पर ये CO2 सारे मुक्त हो जाते हैं इन यौगिकों से और ये कुपिका में विस्तृत हो जाती है। ये हमने जो भी बात की CO2 के परिवहन की, तो ये तीन तरीके से, ये तीन माध्यमों से ये परिवहन उसका होता है। ये आपको क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि CO2 का परिवहन कैसे होता है, ऑक्सीजन का परिवहन कैसे होता है। अब इनके सबके साथ हम एक और प्रक्रिया जो क्लोराइड शिफ्ट है या हैमबर्गर फिनोमेनन भी जिसको कहते हैं, इसको समझने का प्रयास करते हैं। जहां अभी हमने CO2 के परिवहन की जब हम बात कर रहे थे तो यहाँ पर आप इस पिक्चर के ज़रिए समझ सकते हैं कि CO2 और H2O मिलकर क्या बना रहे हैं, बाइकार्बोनेट आयन बनाते हैं, जिसमें बाइकार्बोनेट आयन और हाइड्रोजन आयन जो है वो अलग हो जाता है। फिर अब चूंकि HCO3 जो है वो प्लाज्मा में विस्तृत हो जाता है, अब चूंकि प्लाज्मा में विस्तृत हो जा रहा है तो RBC CS के अंदर जो है वो सांद्रता प्रभावित होती है, उसकी उदासीनता, विद्युत उदासीनता यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी प्रभावित होती है। तो प्लाज्मा से जो क्लोरीन है या क्लोरीन क्लोराइड आयन है वो आरबीसी में शिफ्ट होता है, क्योंकि वो संतुलित करना है, बैलेंस करना है। HCO3 वो भी निगेटिव आयन है, वो आरबीसी से प्लाज्मा में जा रहा है और प्लाज्मा का जो क्लोराइड आयन है उसको संतुलन बनाए रखने के लिए वो वापस आरबीसीएस के अंदर में एंटर करता है। तो इसी को ही क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं या हैमबर्गर फिनोमेन कहते हैं। कभी-कभी दो मार्क्स में ये भी प्रश्न आपको आता है क्लोराइड शिफ्ट क्या है। तो इस तरह से अभी हमने जितनी भी बात की इस श्वसन तंत्र के अंतर्गत, तो पहले हमने अंगों की बात की, फिर हमने वो प्रोसेस की बात की जिसमें ब्रीदिंग प्रोसेस पहले आता था, सेकंड आता था गैसों का एक्सचेंज था, थर्ड पार्ट था गैसेस, गैसों का ट्रांसपोर्ट यानी गैसों का विनिमय कैसे होता है। तो अभी तक हमने ये पूरी बात कर ली कि कैसे कैसे ये ऑक्सीजन कोशिकाओं तक पहुंचती है, CO2 वापस कैसे फेफड़ों तक पहुंचती है, ऑक्सीजन का क्या उपयोग हो रहा है और CO2 exhalation के द्वारा कैसे वो उसी वायु पथ से वो बाहर जाती है। ब्रीदिंग प्रोसेस में कौन-कौन सी मसल्स काम करती हैं वो सब चीज़ को हमने अच्छे से समझ लिया। अब कुछ बात है ऑक्सीजन विघटन एक जो कर्व है वो ये भी कभी-कभी आपको आता है, सिग्मॉइड कर्व रहता है, ये भी आपको कभी-कभी ये क्वेश्चन आता है, तो इसको भी हम समझ लेते हैं। इसके साथ हम समझेंगे कि इस रेस्पिरेशन का कंट्रोल किसके द्वारा होता है और फिर इसके कुछ डिसऑर्डर्स हैं उसकी बात करेंगे। अब ऑक्सीजन विघटन चक्र यानी ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व की बात करते हैं। ये जैसे आप कर्व देख रहे हैं, ये haemoglobin saturation and PO2 oxygen के पार्शियल प्रेशर के अकॉर्डिंग ये बनाया गया है। तो जैसे हम जानते हैं कि फेफड़ों में ऑक्सीजन की सांद्रता ज़्यादा है, हीमोग्लोबिन की जो क्वालिटी है वो ऑक्सीजन और CO2 दोनों के साथ उसकी बंधुता रहती है, एफिनिटी रहती है या बॉन्ड बनाने की उसकी कैपेसिटी रहती है। तो जिसकी सांद्रता जहाँ ज़्यादा रहती है वो उससे बॉन्ड पहले बनाता है। तो फेफड़ों में क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा रहती है तो इसलिए वो ऑक्सीजन से बॉन्ड बना लेता है। ऑक्सीजन से जैसे बॉन्ड बनाता है <clears throat> वो एच बी ओ टू बन जाता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है और वो टिश्यूज में आता है। अब चूंकि वहाँ पर सी ओ टू की सांद्रता ज़्यादा है, टिश्यूज में या कहना चाहिए कोशिकाओं में सी ओ टू की सांद्रता ज़्यादा है, इसलिए फिर वहाँ जो एच बी जो मुक्त हो गया था, ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन मुक्त हो जाते हैं, वह डिसोसिएट हो जाते हैं क्योंकि वहाँ ऑक्सीजन का उपयोग होना है। तो वहाँ पर सी ओ टू की सांद्रता ज़्यादा होने से ये उससे फिर बॉन्ड बना लेता है, वो कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन के रूप में बना लेता है। तो इसको यदि ये कर्व के रूप में पेश किया जाए तो ये इस तरह का सिग्माइड या एस टाइप का कर्व बनता है, जिसमें आप देख रहे हो पार्शियल प्रेशर पहला जो है C O two twenty M M H G है, वो लेफ्ट साइड हो गया। फिर आप बीच का देख रहे हो P C O two forty M M H G है, नीचे का आप देख रहे हो seventy M M right side. मतलब ये जहाँ ज़्यादा होता है सी ओ टू फिर एच बी उससे कनेक्टेड हो जाता है, उससे बॉन्ड बनाता है। और फिर यही हमने जो बात की थी, ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन जो है वो रक्त के ज़रिए रक्त की नलिकाओं तक पहुंचता है, वहाँ से फेफड़ों की कूपिकाओं में विस्तृत हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके नियमन की, यानी ये श्वसन जो है वो इसका कंट्रोल कैसे होता है। पहले हमने ब्रीदिंग प्रोसेस को भी समझा था कि ये मेडुला ऑब्लांगाटा और पॉन्स के द्वारा इसका नियमन होता है। अब ये पूरे श्वसन की प्रक्रिया को समझना चाहिए कि ये प्रक्रिया कैसे नियमित होती है। तो इसमें हम देखते हैं तंत्रिकी रासायनिक, तंत्रिकीय नियमन होता है और रासायनिक समन्वय के द्वारा इसका नियमन होता है। दो तरीकों से होता है। तंत्रिकीय समन्वय में हम देखते हैं कि ये ब्रेन के जो मेडुला ऑब्लंगाटा है उसके द्वारा कैसे कंट्रोल होता है। तो जब ये तंत्रिकीय समन्वय होना रहता है या इसके द्वारा कंट्रोल होता है तो हम सभी जानते हैं ब्रीदिंग प्रोसेस में जो इंटरकॉस्टल मसल्स हैं या डायफ्राम की मसल्स हैं, ये जो कॉन्स्ट्रिक्ट होंगी या रिलैक्स होंगी, शिथिल होंगी, तो वो दोनों की प्रक्रिया पर ये मेडुला ऑब्लंगाटा जो है वो कंट्रोल करता है और जो भी परिस्थितियां आती हैं उसको एक कंट्रोल में, नियंत्रित वे में संचालित करता है इन सारी प्रक्रियाओं को। अब हम रासायनिक समन्वय की बात करते हैं तो ऑटोनॉमिक जो नर्वस सिस्टम होता है, जब कभी बॉडी में शरीर का ताप में यदि कोई परिवर्तन हो रहा है या ब्लड के पीएच में परिवर्तन हो रहा है या CO2 की अधिकता है या ऑक्सीजन की कमी है, तो ये जो भी परिस्थितियां हैं इनके अकॉर्डिंग जो है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जो है वो भी सेम श्वासोच्छ्वास से रिलेटेड जो भी इंटरकॉस्टल मसल्स हैं, डायफ्राम मसल्स हैं, इनको उद्दीपित करके नियंत्रित करने का प्रयास करता है, यानी श्वसन की प्रक्रिया इसके द्वारा नियंत्रित होती है। तो ये दोनों तरीकों से ये नियमित होती है, जो परिस्थितियां आती हैं उसके आधार पर इसका कंट्रोल होता है। अब तक हमने श्वसन के नियमन की बात कर ली। अब हमने जैसे देखा कि श्वसन की प्रक्रिया में जो श्वसन पाथ है जिसका संबंध बाहरी वातावरण से है, बाहरी हवा से है, और ये हवा जब हमारे अंदर श्वास मार्ग से होते हुए फेफड़ों तक जाती है, निश्चित रूप से हमारे नासा चैम्बर में जो रोम है वो जीवाणुओं को, रोगाणुओं को रोकने का प्रयास करते हैं, धूल को, कणों को रोकने का प्रयास करते हैं। लेकिन फिर भी कई बार ऐसे हो जाता है कि ये पैथोजेंस, ये बैक्टीरिया हमारे श्वास मार्ग के थ्रू लंग्स तक पहुंच जाते हैं, जिसके कारण बहुत सारे ऐसे डिसऑर्डर पैदा हो जाते हैं, विकार हो जाते हैं, जिनके बारे में हम कुछ तो हम जानते हैं, जैसे खांसना है, छींकना है, ये कुछ प्रतिक्रियाओं से हम वाकिफ हैं। तो ये कौन-कौन सी ऐसे डिसऑर्डर्स होते हैं श्वसन संबंधी, इसको हम एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं खांसी। खांसी क्यों आती है हमें? एक तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, उसमें तो कफ बनता है, वो वाली बात हो गई। लेकिन कभी-कभी हमें अचानक से ऐसे खांसी आती है, वो खांसी क्यों आती है? तो ये खो-खो करके जो एक आवाज़ के रूप में प्रदर्शित होने वाली प्रतिक्रिया है, ये भी तंत्रिकीय नियंत्रण में होने वाली एक प्रतिवर्ती क्रिया यानी रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन है जिसको कहते हैं हम, वो है। असल में होता क्या है, नासा मार्ग के थ्रू, श्वास जो मार्ग है उसके थ्रू जो है कोई ऐसा पदार्थ फेफड़ों की कुपिकाओं तक पहुंच जाता है या ब्रोंकी तक पहुंच जाता है। अब इस पदार्थ को बाहर निकालना रहता है, तो बाहर कैसे निकलेगा, तब ये प्रक्रिया होती है। और इस प्रक्रिया में होता क्या है कि कम से कम ढाई लीटर वायु को अंदर प्रवेश कराया जाता है और वोकल कार्ड्स एंड एपिग्लॉटिस को बंद किया जाता है, यानी उस समय बंद हो जाते हैं, श्वासोच्छ्वास की प्रक्रिया कुछ पल के लिए रुक जाती है और तब फिर जो इंटरकॉस्टल मसल्स हैं, डायफ्राम की पेशियाँ हैं, वो संकुचित होती हैं और एक प्रेशर के साथ जब हवा का दबाव अंदर बढ़ जाता है, तब इस हवा के दबाव के साथ खो की आवाज़ से, खांसी की आवाज़ के साथ ये बाहर निकलता है। तो ये पदार्थ ऐसी प्रेशर वाली हवा के साथ ही बाहर आ, कहना चाहिए नासा मार्ग के थ्रू बाहर हो सकता है या मुँह के द्वारा बाहर होता है। तो ये एक प्रतिवर्ती क्रिया है। फिर हम दूसरा देखते हैं छींकना भी आप जानते हो कभी कभी छींक आती है लेकिन ये खांसी की तुरंत तुलना में ये इसकी निरंतरता कम रहती है। इसमें क्या होता है, हमने उसमें बात की थी कि फेफड़ों की कुपिकाओं या ब्रोंकाई तक कोई पदार्थ पहुँच गया। इसमें क्या होता है, जो नेजल चैम्बर है वहाँ तक नासा मार्ग में या नासा वेश्म में जब कोई पदार्थ पहुँच जाता है जिसके कारण ये उद्दीपित हो जाता है, उद्दीपन के कारण वहाँ पर भी वो प्रेशर बढ़ जाता है, तो फिर एक हवा ज़ोर से अंदर ली जाती है और प्रेशर के साथ वो उस पदार्थ को लेकर साथ जो है वो बाहर जाती है और एक छींक की आवाज़ आती है जो बाहर निकलती है। तो इसमें भी वो कोई पदार्थ अंदर हमारे अंदर घुस जाता है जिसको निकालना ज़रूरी रहता है और छींक के बाद लगातार से वो फिर बाहर निकलता है। फिर हम देखते हैं न्यूमोनिया। ये न्यूमोनिया जो है बच्चों में अक्सर होता है, जिसमें इस श्वास नाल के मार्ग में जो श्वसन की जो कोशिकाएँ हैं वो ज़्यादा लिम्फ का या, या कहना चाहिए श्लेष्मा का, म्यूकस का सिक्रेशन करने लगती है, ज़्यादा जमा हो जाता है, एल्वियोलाई में ज़्यादा जमा हो जाता है, जिसके कारण सांस लेने में कठिनाई होती है। हमने पहले भी बात की थी कि जो फेफड़ों की जो वायु कूपिकाएँ हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। जितना वर्ग उसका क्षेत्रफल है, सतह का जो क्षेत्रफल जिसको हमने 100 वर्ग मीटर या 99 वर्ग मीटर या 90 वर्ग मीटर की बात की थी, तो इतना बड़ा जो श्वसनी सतह है, इन सब के कारण जैसे निमोनिया है, आगे हम कुछ और भी रीज़न देखेंगे जिसके कारण ये भर जाता है और भरने के कारण क्षेत्र कम हो जाता है और फिर सांस लेने में कठिनाई होती है। तो ये निमोनिया जो है एक तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो डिप्लोकॉकस निमोनी के द्वारा होता है। अब हम कफ कोल्ड की बात करते हैं, ये भी हम इससे आम परिचित हैं। जब मौसम बदलता है तो सर्दी जुकाम हो जाता है। ये वायरस से होने वाला इन्फेक्शन है, यानी विषाणु के द्वारा संक्रमित होते हैं। अगर ये ज़्यादा दिन तक संक्रमित रहते हैं तो ब्रोंकाइटिस या फिर निमोनिया होने की संभावनाएँ ज़्यादा बढ़ जाती हैं।
इसमें भी वहाँ नासा मार्ग में कोशिकाएं जो हैं श्लेष्मा का सिक्रेशन ज़्यादा करती हैं, जो वायु कूपिकाओं में भर जाता है, उसका क्षेत्र कम हो जाता है और फिर श्वसन यानी सांस लेने में तकलीफ होती है। इसमें कुछ और भी लक्षण हैं, जैसे सिर दर्द है, बुखार है, नाक का बंद होना है, या फिर सांस लेने में कठिनाई होती है, ऐसे कुछ लक्षण आमतौर पर देखे जाते हैं। अब होपिंग कफ है, ये भी एक तरह से आपके श्वसन से संबंधित, श्वास मार्ग से संबंधित एक बीमारी है जो बच्चों में ज़्यादातर होती है। दो से पाँच साल तक के बच्चों में अधिकतर ये देखी जाती है। और ये भी एक बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है जो है हीमोफिलस पर्टुसिस, ये एक तरह का बैक्टीरिया है जिससे ये होती है। इसमें भी निरंतर खांसी आती है और रात में ज़्यादा आती है। अगर इसका इलाज ना किया जाए तो इवन इससे डेथ भी हो सकती है। फिर है अस्थमा। अस्थमा यानी दमा, ये भी कभी आपने अपने आसपास ऐसे रोगी, ऐसे पेशेंट को देखा होगा जब कभी तापमान में गिरावट आ जाती है या फिर परागकण यानी जैसे बारिश के दिनों में परागकण हवा में घूमते हैं या फिर कोई बाह्य पदार्थ ऐसे एंटर कर जाता है या फिर ऐसे कोई खाद्य पदार्थ लेने से किसी को एलर्जी हो जाती है, तो ये दमा जो है उसके कारण होता है। इसमें भी कुपिकाएं जो हैं लसिका से भर जाती हैं और श्वसन क्षेत्र कम होने के कारण सांस लेने में तकलीफ होती है। फिर है टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस, तपेदिक जिसको हम कहते हैं या क्षय रोग भी कहते हैं, ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से होने वाला बीमारी है। और इसमें जो बैक्टीरिया है वो फेफड़ों की कुपिकाओं में जाकर स्थापित हो जाता है, वहाँ की कुपिकाएं रेशों में बदल जाती हैं, जिसके कारण ये श्वसन क्षेत्र कम होने के कारण सांस लेने में तकलीफ होती है। अब एक और रोग पल्मोनरी फाइब्रोसिस की बात करते हैं। ये भी लगभग टीबी के समान फेफड़ों में पहुंचने वाला जीवाणु है, विषा जीवाणु जिसके द्वारा ये रोग होता है। खानों में काम करने वाले जो मजदूर हैं या जो कर्मचारी हैं उनको ये अक्सर होता है। उसमें भी वही फेफड़े की कोशिकाएं जो हैं यानी एल्वियोलाई जो है वो रेशे में परिवर्तित हो जाती हैं और जिससे दम घुटने लगता है। एक और रोग है एम-, एम्फाइसीमा, इसे बूढ़ों का रोग कहते हैं। और ये वायु प्रदूषण यानी ऐसे जगह जहाँ पर वायु प्रदूषण ज़्यादा है या धूम्रपान करने वाले जो लोग हैं या स्मोकिंग जो करते हैं, सिगरेट बीड़ी वगैरह पीते हैं, उनमें ये ज़्यादातर रोग पाया जाता है। इसमें एल्वियोलाई जो है वो संकुचित हो जाती है, पतली हो जाती हैं और ऑक्सीजन कम होने पर फिर दम घुटने लगता है। एक और रोग हाइपोक्सिया की बात करते हैं। ये हाइट पर जैसे जाते हैं, मतलब पहाड़ों पर जैसे ऊपर चढ़ते हैं या फिर वायुदाब कम हो जाता है, या फिर साइनाइड की विषाक्तता ऐसी जगहों पर जहाँ पर साइनाइड जैसे विषाक्त या खाना चाहिए खानों में जो काम करते हैं वहाँ पर ये विषाक्तता पाई जाती है। तो वहाँ पर पाए जाने वाले ये लोगों में जो है ये वाली हाइपोक्सिया बीमारी हो सकती है, जिसमें ये ऑक्सीजन उपलब्ध होता है लेकिन ऑक्सीजन का उपयोग वो नहीं कर पाते हैं। एक और लंग कैंसर बहुत कॉमन सी बात है जो हमने अक्सर सुना है। ये लंग कैंसर भी धूम्रपान से होता है या जहरीली गैसी वातावरण जो हम इनहेल कर रहे हैं, जो हमारे शरीर के अंदर जा रही है, तो ये लंग कैंसर होता है। लंग कैंसर में भी फेफड़ों में जो है असामान्य वृद्धि हो जाती है, ऐसे ऊतकों की असामान्य वृद्धि हो जाती है, इसको मेलिग्नेंसी कहते हैं। और रक्त की कोशिकाएँ, जहाँ फेफड़ों की रक्त की कोशिकाएँ हैं वो फट जाती हैं। और ये जब आ, आ, कहना चाहिए बाद की स्टेज की बात कर लें, हम सेकेंड या थर्ड स्टेज की बात कर लें, जब रोग ज़्यादा बढ़ जाता है तब ये रक्त की नलिकाएं फट जाती हैं और रोगी को खून की उल्टियाँ होती हैं। इस तरह से हमने ये कुछ डिसऑर्डर की बात की। अब एक और मुख्य बात हम करने जा रहे हैं जिसमें हम बात करते हैं कि हम, हमें जो हम सांस लेते हैं अक्सर वो नाक से, कई लोग ज़रूरत पड़ने पर मुंह से भी सांस लेने लग जाते हैं, तो इसका दुष्प्रभाव भी हो सकता है। नाक से हमने जैसे पहले बात की थी, जब हवा अंदर जाती है तो छन कर और उसका तापमान जो है हमारे शरीर के तापमान के बराबर हो जाता है, तो उस अवस्था में अंदर वो पहुंचती है। लेकिन मुंह से सांस लेने से वो जो रोगाणु हैं या डस्ट पार्टिकल्स हैं वो एज it is हमारे श्वास मार्ग में फेफड़ों तक पहुंच सकते हैं, जो हमें बीमार करने की संभावना ज़्यादा हो सकती है। तो कोशिश करनी चाहिए हमारा जो श्वसन है वो नाक से ही ज़्यादा हो, लेकिन जैसे अभी हम बात भी कर रहे हैं तो भी बात के थ्रू भी कई ऐसे रोगाणु या कहना चाहिए हवा में जो भी जर्म्स हैं वो एंटर करते हैं, लेकिन हमारा डिफेंस मैकेनिज्म भी अंदर तगड़ा रहता है जिसके कारण हम बच भी जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे विषाणु जीवाणु जो अंदर प्रवेश कर जाते हैं वो डिसऑर्डर पैदा कर भी देते हैं यदि उनकी मात्रा ज़्यादा है तो। तो बच्चों आज हमने इस तरीके से इस श्वसन तंत्र के सभी पार्ट का बहुत अच्छे से अध्ययन किया। श्वसन तंत्र क्या है, श्वसन तंत्र की फिजियोलॉजी क्या है, इसका नियमन क्या है, इसके डिसऑर्डर्स क्या हैं, सबको हमने बेहतर तरीके से समझने का प्रयास किया। Thank you.